बच्चों, आज हम कृषि गणित की प्रश्नावली 1.1 के शेष पार्ट को हल कर रहे हैं। इससे पिछली वाली वीडियो में हमने प्रश्न नंबर एक से लेकर तीन के सभी खंडों को हल कर दिया जा, कर दिया था। आज हम उससे आगे प्रश्न नंबर चार का फ़र्स्ट पार्ट आपके समक्ष लेकर के चल रहे हैं, जिसका पहला भाग है रूट ए प्लस बी की पावर तीन इंटू घनमूल ए प्लस बी की पावर दो। इसको जब हम हल करते हैं तो आपने देखा होगा बच्चों कि रूट एक्स अगर लिखा हुआ है तो इसे हम एक्स की पावर वन अपॉन टू लिख देते हैं। तो इस जगह पे जैसे ही इसको हम हल करेंगे तो ए प्लस बी की पावर तीन बटे दो इंटू आगे इसे हल करेंगे तो इसे क्या हो जाएगा, ए प्लस बी की पावर दो बटे तीन प्राप्त होगा। चूँकि बच्चों इन दोनों के बेस समान हैं इसलिए इसमें ए की पावर m into ए की पावर n का फॉर्मूला जैसे ही यूज करेंगे तो ए की पावर m प्लस एन कर देते हैं। ए मान लेते हैं ये हैं, m का मान ये है और n का मान ये है, तो इसे हम a प्लस बी की पावर तीन बट्टे दो प्लस दो बट्टे तीन कर देते हैं। यहाँ पर हमको एक फ्रैक्शन प्राप्त हो रही है, तो तीन बट्टे दो प्लस दो बट्टे तीन, इसको जैसे ही हम हल करेंगे तो एलसीएम इसका हो जाएगा सिक्स, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन और इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो four equal to thirteen upon six प्राप्त होगा। जो इस जगह पे प्रॉपर्टी को लगाते हैं ए प्लस बी की पावर एलसीएम हमने इसका रख लिया सिक्स, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा नाइन और टू का इससे करेंगे तो हो जाएगा फोर। अब इन दोनों को ऐड कर देते हैं, ए प्लस बी की पावर तेरह बट्टे चार, ये इस सवाल का आंसर होगा। पार्ट नंबर सेकंड आपकी सेवा में, इसे जब हम हल करेंगे बच्चों तो इसके लिए हमने आपको बताया था कि यदि ए की पावर माइनस एन दिखाई दे तो इसको हल करते वक्त ए की वन अपॉन ए की पावर एन कर देते हैं। इसी क्रम में जब इसको बच्चों हम हल करेंगे तो ये हो जाएगा एक बट्टे ए बी, इसको हल करते हैं तो one upon A plus one upon B प्राप्त होगा। आगे चलते हैं, ये हमारा एजिट रहेगा। इसके बाद इसका हम एलसीएम लेते हैं तो ये हो जाएगा ए बी। अब इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो बी, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ए। आगे चलते हैं, वन अपॉन ए बी बट्टे, इसको थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से रख देते हैं तो ये ए प्लस बी बट्टे ए बी। अब देख रहे हैं कि हमारी मेन लाइन ये है, इसके ऊपर भी बट्टे में है तो इससे ये कट जाएगा। आगे चल के इसका हमें फाइनल आंसर प्राप्त होगा एक बट्टे ए प्लस बी।
थर्ड पार्ट ये है हमारा एट एक्स की power three divide by one twenty five y की पावर थ्री की whole power one by three. इसको जब हम बच्चों हल करते हैं तो इसको अब आप समझ ही गए होंगे अब तक कि आठ के, आठ का जो घनमूल होता है वो दो होता है, इसलिए टू एक्स की पावर थ्री डिवाइड एक सौ पच्चीस का जो घनमूल होता है वो पाँच होता है और बाई पे पावर थ्री लगी हुई है तो ये हो जाएगा फाइव बाई की पावर थ्री की rest power one upon three. इसे अगर समझना चाहो तो एट के जैसे ही हम फैक्टर करेंगे तो दो इंटू दो इंटू दो मीन्स ये बन जाएगा दो की पावर तीन। अब x का जो गुणांक है उस पर तीन लगी हुई है, तो हमने आपको बताया था a की पावर m into b की पावर m अगर लगा हो तो इसको हल करते वक्त ए बी की पावर m कर देते हैं। उसी के अकॉर्डिंग मैंने इस जगह पर कर दिया है। ऐसे ही वन टू फाइव के फैक्टर करते हैं तो five into five into five और इसके साथ बाई क्यू लगा हुआ है तो पाँच की पावर थ्री इंटू बाई की पावर थ्री, इस फॉर्मूला के अनुसार पाँच बाई की पावर थ्री कर दिया गया है। अब हम देखते हैं कि अगर बेस समान नहीं है, बेस यहाँ पर समान नहीं है और ये डिवाइड है तो डिवाइड वाली संख्या बट्टे में रख देते हैं, तो उसको हमने टू एक्स की पावर थ्री बट्टे पाँच बाई की पावर थ्री की rest power one upon three लिख देते हैं। इसमें भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, हमने आपको बताया था कि ए की पावर एम डिवाइड अगर ए की पावर एन या बी की पावर एन है तो उसे हम इस तरह से लिख दो या ए की पावर एम बट्टे बी की पावर एन, इस तरह से रूप में रख दो, तो इस रूप में हमने कर दिया गया है। अब हम देख रहे हैं कि ए की पावर एम बट्टे बी की पावर अगर एम है तो इसको हल करते वक्त ए अपॉन बी की होल पावर एम लगा देते हैं, क्योंकि इस जगह पे पावर इसकी समान है। तो इसको जब हम करेंगे तो टू एक्स अपॉन पाँच बाई की पावर थ्री और की rest power one upon three, इस थ्री से ये थ्री कट जाएगा, हमें आंसर प्राप्त होगा दो एक्स बट्टे पाँच बाई। प्रश्न नंबर पाँच, संभवतः बच्चों इस एक्सरसाइज का ये थोड़ा टफ सवाल है। इसको जब हम हल करने की कोशिश करेंगे तो हम देखते हैं कि सबसे पहले हम इसका निर्धारण करते हैं। आपने देखा होगा कि यदि इसी जगह पे लिखता हूँ कि ए लिख दो या रूट ए इंटू रूट ए लिख दो, बात एक ही है। रूट ए की हमने आपको कंडीशन बताई थी कि वन अपॉन टू और इंटू ए की पावर वन अपॉन टू, इस तरह से भी लिख सकते हैं। आगे जब इसको हम हल करेंगे तो ए की पावर वन अपॉन टू का होल स्क्वायर प्राप्त होगा। यही कंडीशन मैं इस जगह पे लगा रहा हूँ, बराबर ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू, इसका भी होल स्क्वायर और इसका भी होल स्क्वायर बट्टे ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू। इस जगह पे हो गया माइनस। इसको मैं जब हल करता हूँ तो इसे हम बच्चों ए की पावर वन अपॉन टू की पावर अगर तीन बट्टे दो कर दें माइनस इसी क्रम में इसको भी बी की पावर वन अपॉन टू की पावर तीन बट्टे ए माइनस बी, इस क्रम में कर दें या इसको भी हम थोड़ा हल करते हैं तो ए की पावर वन अपॉन टू की पावर दो माइनस बी की पावर वन अपॉन टू की पावर दो और इसकी होल पावर माइनस वन कर देते हैं। अभी हमने कुछ नहीं किया, केवल इसका थोड़ा संशोधन किया है। अगर इस दो से दो हम काट दें तो फिर हमें ये प्राप्त होगा, इस दो से ये दो काट दें तो फिर बी प्राप्त होगा, तो ए माइनस बी तो अब भी हमारा। अब इसके बाद बच्चों आपने पढ़ा होगा एक सूत्र A square minus B square. अब इसको जब हम हल करते हैं तो ए प्लस बी और ए माइनस बी प्राप्त होता है। इस तरह का फॉर्मूला है, तो हमें वही प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी इस जगह पर लगती हुई प्रतीत हो रही है। तो इस जगह पर जब हम करते हैं तो ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में ए की power one upon two plus B की पावर वन अपॉन टू, इसे बंद कर देते हैं और इसके नीचे ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू इस तरह से लिख दिया माइनस। अब इस सूत्र पर अगर हम गौर दें तो इसको आपने पढ़ रखा होगा A cube minus B cube. इसको जब हम हल करते हैं तो एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, दूसरे में आता है A square plus B square plus A B. इसी सूत्र का सहारा लेते हुए मैं आगे से हल कर रहा हूँ। ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू एक ब्रैकेट में। यहाँ एक स्टेप हम थोड़ा कम करेंगे। जब वन अप ए की पावर वन अपॉन टू का जैसे ही हम होल स्क्वायर करेंगे तो इससे ये कट जाएगा, इसलिए इसका आएगा यहाँ पर ए, फिर बी का ऐसे ही करेंगे तो बी प्लस ए की power one upon two into B की पावर वन अपॉन टू, और इसके बट्टे में रख देंगे हम, इसे भी हम इस क्रम के अनुसार कर देंगे तो ए की power one upon two plus B की पावर वन अपॉन टू और एक कोष्टक में ए की power one upon two minus B की पावर वन अपॉन टू की रेस्ट पावर माइनस वन लगा देते हैं। अब देखिए हमें देख रहे हैं कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम है, तो इसलिए इससे ये, और इस जगह पर हम देख रहे हैं कि ए माइनस बी से ए माइनस बी पूरा कट जाएगा, तो हमको ये प्राप्त हो रहा है ए की power one upon two plus B की पावर वन अपॉन टू बट्टे एक।
माइनस ये यहाँ से फिनिश हुआ, इस जगह पे आएगा a plus b plus a की power one upon two b की पावर वन अपॉन टू की बट्टे ए की power one upon two plus b की पावर वन अपॉन टू की रेस्ट पावर माइनस वन। अब हम इसका बच्चों क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं। इन दोनों का जैसे ही एलसीएम लेंगे तो one upon two plus b की पावर वन अपॉन टू। अब देख रहे हैं कि इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ए की power one by two plus b की पावर वन बाई टू का होल स्क्वायर प्राप्त होगा। इसका इसके साथ करेंगे तो इसे एक कोष्टक में अगर हम बंद कर देते हैं और इसको भी बंद कर दें तो एक पावर इसकी और एक पावर इसकी, इसलिए मिलके दो हो गई। माइनस इससे थोड़ा ब्रैकेट में ही रखते हैं क्योंकि इससे पहले माइनस लगा हुआ है, तो a plus b plus a की power one by two into b की पावर वन बाई टू की रेस्ट पावर माइनस वन। इससे जब हम आगे हल करते हैं इसको तो इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो अभी हमने आपको बताया था कि a की power one by two plus b की पावर वन बाई टू खोल के बता देते हैं तो ये देखो इस जगह से प्राप्त होगा। इसको जब हम करेंगे तो a की पावर वन बाई टू का होल स्क्वायर प्लस b की पावर वन बाई टू का whole square plus two a b, a की power one by two into b की पावर वन बाई टू। इस क्रम में लिखते हैं तो देखो इस दो से ये दो कट जाएगा तो क्या प्राप्त होगा हमको, a plus b plus two a की power one by two b की power one by two minus, अब इस ब्रैकेट को जैसे ही तोड़ेंगे तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, तो a minus b minus a की power one upon two b की पावर वन अपॉन टू बट्टे इस जगह पर रखते हैं हम a की power one upon two plus b की पावर वन अपॉन टू की रेस्ट पावर माइनस वन लगा देते हैं। तो अब इससे आगे बढ़ते हैं तो ये आ गया हमारा a plus b plus two a की power one by two b की power one by two minus a minus b minus a की power one by two into b की पावर वन बाई टू बटे ए की power one by two plus b की पावर वन बाई टू की रेस्ट पावर हमारी दी हुई थी माइनस वन। अब देख रहे हैं हम, देखो ए से तो ए कट जाएगा हमारा, बी से बी कट जाएगा, टू ए की power one by two b की पावर वन बाई टू में से एक ए की power one by two b की पावर वन बाई टू जाएगा तो ए की power one by two into b की पावर वन बाई टू बटे ए की power one by two plus b की पावर वन बाई टू की रेस्ट पावर माइनस वन प्राप्त होता है बच्चों।
अब हम देख रहे हैं कि इससे पहले हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि ए बट्टे बी की पावर अगर हमें माइनस एन प्राप्त हो तो उसको हल करते वक्त बी अपॉन ए की पावर एन कर देते हैं। इस पावर को धनात्मक बनाने के लिए इसका बेस पलट देते हैं। तो इसको हम हल करेंगे तो ये क्या प्राप्त होगा, ए की power one by two plus B की पावर वन बाई टू बट्टे ए की power one by two into B की पावर वन बाई टू की पावर अब एक हो जाएगी। इससे जब हम हल करते हैं तो इसके नीचे इसको रख दो, जैसे ए की पावर वन बाई टू बट्टे ए की power one by two into B की power one by two plus B की पावर वन बाई टू बट्टे ए की power one by two into B की पावर वन बाई टू। अब हम देख रहे हैं कि देखो ये इसके बराबर है, इससे ये कट जाएगी, इससे हमें ये कटती हुई प्रतीत होगी, तो एक बट्टे बी की power one by two plus एक बट्टे ए की पावर वन बाई टू। इससे आगे जब हमने हल किया था बच्चों तो हमने आपको बताया था या तो रूट एक्स लिख दो या एक्स की पावर वन अपॉन टू लिख दो। तो ये देखिए बी की पावर वन बाई टू दिखाई दे रही है, तो इसको हम क्या करेंगे, एक बट्टे इसको लिख देंगे रूट ए प्लस इसको लिख देंगे एक बट्टे रूट बी। ये इस सवाल का फाइनल आंसर होगा। प्रश्न नंबर छठवां देखिए बच्चों, इसको जब हम हल करते हैं तो हमने आपको बताया था कि रूट की पावर वन बाई टू लगा देते हैं, तो इससे जब हम हल करेंगे तो ए बी की पावर माइनस दो सी की power one upon two divided by A cube B square C की पावर माइनस थ्री की होल पावर, इस माइनस के कारण इसकी power minus one upon two हो जाएगी। इसे जब हम हल करते हैं तो देखो ए की पावर ये वाली घात इस पर आ जाएगी एक बट्टे दो, बी की पावर माइनस दो बट्टे दो और सी की power one upon two, bracket में बंद कर देते हैं, डिवाइड ए की पावर माइनस तीन बट्टे दो, बी की पावर माइनस दो बट्टे दो और सी की पावर इस माइनस से माइनस माइनस प्लस तीन बट्टे दो हो जाएगा। ये हमने किस क्रम में किया है कि बच्चों अगर ए की पावर एम की पावर अगर एन दिखाई दे तो हल करते वक्त ए की पावर एम एन कर देते हैं। ये मान लेते हैं कि ये देखो इस पर पावर जो अंदर लगी हुई है वो एम है और ऊपर पावर लगी हुई है वो एन है, तो इन दोनों का जैसे ही हमने इसमें मल्टीप्लाई किया तो वन पॉइंट टू इस रूल के अनुसार हमने कर दिया है। अब हम देख रहे हैं कि ये वाला सिंबल है ए की पावर एम डिवाइड ए की पावर एन अगर मिलता है तो ए की पावर एम माइनस एन करते हैं। क्या करते हैं? एम माइनस एन करते हैं। तो इस जगह पे देखिए बेस एक है, बेस एक है, इसकी पावर वन बाई टू है, इसकी power minus three by two है, लेकिन बीच में डिवाइड का चिन्ह भी है इसके अनुसार। तो इसको जब हम हल करेंगे तो इसे क्या करेंगे, ए की पावर वन बाई टू, ये वाला डिवाइड, ये वाला डिवाइड यहाँ पर क्या चिन्ह देता है, माइनस, तो ये वाला जो डिवाइड है इस जगह पर क्या देगा, माइनस। अब इस पे जो एन की पावर है वो ऑलरेडी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगी, प्लस तीन बट्टे दो। सेम सिस्टम इस जगह पर भी लगाते हैं बच्चों, बी की पावर इस दो से ये दो काट देंगे, माइनस का एक। अब ये डिवाइड है वो क्या देगा, माइनस देगा, और इस जगह पे हम काटते हैं तो इस जगह पे माइनस एक है, लेकिन माइनस और माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस एक। सी के लिए चलते हैं, सी की पावर वन बाई टू है, डिवाइड हमारा माइनस देता है, और इस जगह पर क्या है हमारा माइनस थ्री बाई टू। अब आगे हम इसे हल करते हैं तो इसे देखो हल करेंगे तो तीन और एक चार बट्टे दो, क्योंकि इसके हर समान हैं। बी की पावर हम रखते हैं तो इस जगह पे क्या हो जाएगा, जीरो प्लस सी की पावर अगर हम रखते हैं, प्लस नहीं इंटू का चिन्ह आएगा बच्चों, इस जगह पर रखते हैं तो माइनस टू अपॉन टू, तीन में से एक जाएगा तो दो बचेंगे, और हर दोनों के समान है, और हर दोनों के समान होते हैं तो हमें लासा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। दो से ये दो कट जाएगा, ए की पावर दो। इसका मान पिछली वीडियो में हमने बताया था कि एनी हाउ किसी की भी पावर जीरो लगी हो उसका मान हमारा वन होता है, तो इसका मान वन इंटू सी की पावर दो से दो कट जाएगा तो ये माइनस का एक रह जाएगा। आगे थोड़ा बढ़ते हैं तो ए स्क्वायर सी की पावर माइनस वन, हमने बताया था माइनस को प्लस बनाने के लिए इसे नीचे रख देते हैं तो इसका आंसर हमको प्राप्त होगा ए स्क्वायर अपॉन सी प्राप्त होगा। प्रश्न नंबर सात का फर्स्ट पार्ट, इसको हमें सरल करना है बच्चों। अब सरल जब हम करेंगे तो हमें सबसे पहला काम होता है कि इसके जो बेस हैं वो एक कर दो। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि इसका बेस रूट पाँच है, इसका पाँच है, ये पच्चीस लिखा हुआ है, तो पहले हम इनके बेस समान करते हैं। देखिए रूट पाँच की power two x plus three बराबर, इसे जब हम करेंगे तो पच्चीस को हम पढ़ रखा है हमने कि पाँच की पावर दो कर दो और इंटू पाँच की power two x minus one कर दो। आगे देखिए रूट पाँच की power two x plus three बराबर, इसे जब हम हल करेंगे तो रूट पाँच की पावर दो की पावर दो लगा देते हैं, और इसको भी हम जब हल करते हैं तो रूट पाँच की पावर दो की power two x minus one कर देते हैं। अब इसके बाद में जब बच्चों इसे हल करते हैं तो रूट पाँच की पावर टू एक्स प्लस थ्री बराबर इसकी पावर दो की पावर दो है, इसलिए रूट पाँच की पावर ये चार हो जाएगी। और इससे करेंगे तो रूट पाँच की पावर इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो चार एक्स माइनस दो। कौन से फॉर्मूले से? ए की पावर एम की पावर एन के अनुसार ए की पावर एम एन किया है। तो इस दो का दो से किया तो चार एक्स हो गया और दो का वन से किया तो दो, बीच में सिंबल माइनस था, माइनस लगा दिया। अब हम देख रहे हैं कि ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन अगर दिखाई दे तो ए की पावर एम प्लस एन कर देते हैं। चूँकि देखिए इनके बेस समान हैं, इसलिए इस जगह पर उस प्रॉपर्टी का हम यूज कर देते हैं। तो दो एक्स प्लस थ्री बराबर रूट पाँच की पावर चार एक्स माइनस दो प्लस चार। अब हम बच्चों देख रहे हैं कि देखिए इधर भी बेस समान है, इधर भी बेस समान है, अतः इनको निगलेक्ट करते हुए इनकी घातों की हम तुलना कर देते हैं। तो टू एक्स प्लस थ्री बराबर फोर एक्स प्लस चार में से दो गए तो दो बचेंगे। अब x को हम एक तरफ कर देते हैं तो तीन माइनस दो बराबर चार एक्स माइनस दो एक्स बराबर लगाते हैं। तीन में से दो जाएगा एक बचेगा, इधर हमारा टू एक्स प्राप्त होगा। तो x की वैल्यू यहाँ से हमें वन बाई टू प्राप्त होती है। हाँ बच्चों, सेकंड पार्ट बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर हम दिमाग से थोड़ा सोचें कि देखिए इस जगह पे लिखा हुआ है दो की पावर पाँच एक्स माइनस दो बराबर ये वन लिखा हुआ है। अब इस वन को हमें इसी के रूप में, इसी के रूप में बनाना है, तो ये हम इस जगह पे क्या रखा जाए कि ये वन मान दिखाने लगे। तो हमने पहले आपको बताया था कि चाहे वन की पावर जीरो, सिक्स की पावर जीरो, एक्स की पावर जीरो, फाइव की पावर जीरो, या फिर हम ये भी लिख दें कि टू की पावर जीरो, इन सब की वैल्यू कितनी होती है? एक होती है, एक होती है। तो हम इस एक को परिवर्तित करके इसी के अनुसार अगर ये सवाल में दो दिया हुआ है तो इस जगह पर दो की पावर जीरो कर देते हैं। अगर इस जगह पर हमारा तीन होता तो हम तीन की पावर जीरो भी कर सकते थे, एक्स होता तो एक्स की पावर जीरो भी कर सकते थे। अब हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ बेस समान है। अब जब दोनों तरफ बेस समान हैं तो इनकी क्या करते हैं हम घातों की पावर जो लगी हुई है उसकी तुलना कर देते हैं। तो इसकी पावर कितनी है? पाँच एक्स माइनस दो, और इसकी पावर कितनी है? जीरो। अब हम इस समीकरण को हल कर देते हैं। एक सिंपल सॉल्यूशन मिला, सिंपल इक्वेशन प्राप्त हुई है। तो five x equal to two, तो x equal to two upon five इस सवाल का आंसर होगा ये। प्रश्न नंबर सात का थर्ड पार्ट। अब इस जगह पर भी हम देख रहे हैं कि यहाँ तक तो मामला पूरा साफ दिखाई दे रहा है, लेकिन जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है वो हमें कितना सत्ताईस कर रहा है। इसे जब हम हल करेंगे तो थ्री की power two x plus one बराबर, अब हम इन्हीं दोनों रूल के अनुसार इसको भी खंडित कर देते हैं तो three into three into three into three की पावर एक्स रख देते हैं। यहाँ से आगे हल हम करेंगे तो थ्री की power two x plus one equal to, इसे देखो हल करते हैं तो थ्री की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर एक्स प्राप्त होगा। आगे और हल करते हैं, थ्री की power two x plus one बराबर, अब इस जगह पे प्रॉपर्टी हमको मिल रही है ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, तो ए की पावर एम प्लस एन, क्योंकि बेस समान है तो इस जगह पर भी हमें बेस समान प्राप्त हो रहे हैं। एम की वैल्यू तीन है और एक्स की वैल्यू, एन की पावर वैल्यू जो है वो हमारी एक्स है, तो इस जगह पे हम थ्री की पावर थ्री प्लस एक्स कर देते हैं। अब इस जगह पे बच्चों हमारी बिल्कुल क्लियर कंडीशन हो गई कि इस जगह पे बेस तीन है, इस जगह पर भी बेस तीन है, तो हम इन आधारों को छोड़कर और इनकी जो घात है उसकी तुलना कर देते हैं। तो ये हमें किसके बराबर प्राप्त होगा, two x plus one equal to three plus x. अब जो चर पद हैं उनको एक तरफ ले आते हैं, two x minus x equal to three minus one. इस जगह पे से क्या प्राप्त होगा, एक्स, और इस जगह पे हमें दो प्राप्त होगा। एक्स का मान हमें दो मिलता है। ये चौथा पार्ट है बच्चों, ये लगभग प्रश्न नंबर सात के फर्स्ट पार्ट से ही मिलता जुलता है। उस जगह पे रूट पाँच था, इस जगह पे रूट थ्री है, उस जगह पे यहाँ ट्वेंटी फाइव दिया, दिया हुआ था, इस जगह पे नाइन दिया हुआ है। तो इसको उसी फॉर्म के अनुसार थ्री की power two x plus three बराबर, इसे देखो थ्री की पावर टू इंटू थ्री की power two x minus one. थोड़ा और आगे करते हैं, थ्री की power two x plus three बराबर, इसको हमने पहले पाँच को रूट पाँच किया था, इस जगह पर रूट थ्री करके पावर टू की पावर टू लगाए देते हैं और इसको भी रूट थ्री की पावर टू की power two x minus one कर देते हैं। इसे जब हम हल करेंगे तो रूट थ्री की power two x plus three बराबर रूट थ्री की power four into root three की पावर दो दूनी चार एक्स माइनस दो हो जाएगा। हम बार बार प्रॉपर्टी को नहीं लिख रहे हैं क्योंकि पहले हम इसके कर चुके हैं। अब हम आगे हल करते हैं तो रूट थ्री की power two x plus three equal to, इसे हम करेंगे हल तो रूट थ्री की power four x minus two plus two, sorry plus four. अब बेस हमें दोनों के समान प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए कंपेरिजन ऑफ पावर घातों की तुलना कर देते हैं। तो two x plus three equal to four x plus, इस जगह पर थोड़ा सा हल कर देते हैं, चार में से दो जाएगा तो दो बचेगा। अब एक्स वाले पद एक तरफ, थ्री माइनस टू इसको हम इधर ले आए, four x minus two x, तो इधर हमारा वन बचेगा, इस जगह पर टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू हमें इस जगह से वन बाई टू प्राप्त होगी।
प्रश्न नंबर आठ में लिखा हुआ है कि यदि टू की power x plus six equal to eight की पावर एक्स प्लस वन हो तो एक्स की वैल्यू ज्ञात कीजिए। उसके लिए बेस हमें क्लियर करने होते हैं। इसे जब हम हल करेंगे तो टू की पावर एक्स प्लस सिक्स हल लिखना चाहो लिख सकते हैं। टू की power x plus six equal to, अब इसे एट के जब जैसे फैक्टर काटेंगे तो two into two into two करते हैं तो इसकी पावर तीन की rest power x plus one प्राप्त होगी हमें। इससे पहले हमने आठ वाला किया था। अब आगे हम बढ़ते हैं तो टू की power x plus six equal to two की पावर, अब ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री एक्स प्लस थ्री प्राप्त होगा। अब चूँकि दोनों तरफ बेस समान है इसलिए कंपैरिजन ऑफ पावर घातों की तुलना कर देते हैं तो x प्लस सिक्स बराबर थ्री एक्स प्लस थ्री। इस जगह से एक्स एक्स को एक तरफ ले लेते हैं तो three x minus x equal to six minus three, तो two x equal to three, तो x equal to three upon two प्राप्त होगा। प्रश्न नंबर नौ में लिखा हुआ है बच्चों कि यदि पाँच इंटू रूट पाँच इंटू पाँच की पावर थ्री डिवाइड बाई पाँच की power minus three by two equal to पाँच की पावर ए प्लस टू है, तो इस ए की वैल्यू निकालनी है कि ये ए किसके बराबर है। इसको हम हल करते हैं। इसे देखो पाँच ही छोड़ते हैं, पाँच की पावर वन बाई टू कर देते हैं। हमने आपको बताया था कि अगर रूट एक्स मिले तो एक्स की पावर वन बाई टू कर देते हैं, इंटू पाँच की पावर थ्री डिवाइडेड बाई पाँच की power minus three upon two बराबर ये हमें पाँच की पावर ए प्लस टू के दिया हुआ है। अब इस जगह पर बच्चों हमें प्रॉपर्टी दिखाई दे रही है। हमने फॉर्मूला पहले दो के पद में लिखा था, यदि आपको ए की पावर m into ए की पावर n into ए की पावर p दिखाई दे तो ए की power m plus n plus p कर देते हैं। तो इसको उसी क्रम में करते हैं कि पाँच की power one plus one by two plus three upon one कर देते हैं, डिवाइडेड बाई फाइव की power minus three upon two equal to एक सॉरी फाइव की पावर ए प्लस टू कर देते हैं। इस जगह पर हम देखते हैं तो तीन और एक चार प्राप्त होगा क्योंकि ये पूर्ण नंबर हैं, तो चार plus one upon two divided by five की power minus three upon two equal to five की पावर ए प्लस टू।
इसे हम हल करते हैं तो दो चौक आठ और एक नौ, पाँच की पावर नौ बट्टे दो। इस जगह पे मा प्रॉपर्टी लगाते हैं तो ये डिवाइड जो चिन्ह है वो माइनस देता है और माइनस इसके साथ में है तो प्लस हो जाएगा, प्लस तीन बट्टे दो बराबर पाँच की पावर ए प्लस टू। इसको देखते हैं कि देखिए इसके डिनोमिनेटर इक्वल हैं, दो दो हैं, तो ऐसी भिन्न को हम हल करते वक्त अंश को अंश में जोड़ देते हैं तो पाँच की पावर नौ तीन कितना हो जाएगा, बारह बट्टे दो बराबर पाँच की पावर ए प्लस टू। इस जगह पर बच्चों हमें बेस प्राप्त हो रहे हैं, बेस समान प्राप्त हो रहे हैं, तो इनको हम छोड़ देते हैं, कंपेरिजन ऑफ पावर कर देते हैं। Twelve upon two equal to A plus two, दो से ये छः बार कट जाएगा, छः equal to A plus two, तो ए इक्वल टू छः माइनस दो, तो ए बराबर हमें चार प्राप्त होगा। तो अगला सवाल है बच्चों कि x की पावर b माइनस सी की rest power a into x की पावर c माइनस ए की rest power b into x की पावर a माइनस बी की रेस्ट पावर c का मान निकालना है। तो मान निकालने के लिए इस जगह पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हमने आपको इसके बारे की एक प्रॉपर्टी बताई थी कि a की पावर m की पावर अगर n दिखाई दे तो उसको हल करते वक्त a की पावर m n कर देते हैं, ये हमने आपको बताया था। इसी का सहारा लेते हुए देखिए m का मान तो इतना है और n का मान हमें इतना प्राप्त हो रहा है। इसका इसके साथ में जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो a का b से करेंगे तो a b, चूँकि बीच में माइनस का चिन्ह है इसलिए माइनस लगा दो, c का गुणा करते हैं तो ये हो जाएगा सी ए। इसी क्रम में आगे करते हैं x की पावर बी सी या C B minus A B, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, इंटू एक्स की पावर सी का ए से करते हैं तो C A minus B C, इस क्रम में प्राप्त होगा। अभी हमने एक पिछले सवाल में आपको फॉर्मूला बताया था कि यदि ए की पावर m इंटू ए की पावर n इंटू ए की पावर p अगर प्राप्त होता है तो इस सवाल को हल करते वक्त m plus n plus p कर देते हैं। ये चीज़ पिछले वाले सवाल में हमने बताई थी आपको। तो इस सवाल में भी देखते हैं, देखो x की पावर m, x की पावर n और x की पावर p के रूप का दिखाई दे रहा है। तो इसको जब हम हल करेंगे तो x की पावर इसके अनुसार m का मान कितना है, a b minus C A, इस जगह पे प्लस है इसलिए इस जगह पे प्लस, n का मान कितना दिया हुआ है, C B minus A B, ये हो गया, प्लस का सिंबल लगाइए। P का मान कितना दिया हुआ है, C A minus B C.
अब इसको जब हम हल करेंगे तो देखो ए बी कहीं दिखाई दे रहा है इसमें, जी हाँ है। तो इसे देखिए, अब इसके साइन चेंज कीजिए, इस जगह पे प्लस का चिन्ह है और इस जगह पे माइनस, और माइनस और प्लस की जब बराबर संख्याएँ होती हैं तो वो कट जाती हैं। सी ए देखिए, सी ए माइनस का है और इधर हम देख रहे हैं सी ए प्लस का है, तो ये भी आपस में कट जाएंगी। बी सी को देखते हैं तो देखो बी सी माइनस का है और बी सी प्लस का है, तो इससे ये भी कट जाएंगी। कहने का मतलब इस पर ओवरऑल कितनी पावर रह गई, जीरो। और जब किसी की पावर जीरो दी हो तो उसका मान कितना होता है, एक होता है। यही इस सवाल का आंसर होगा। प्रश्न नंबर ग्यारह की भी कंडीशन कुछ उसी से मिलती जुलती है। इसे जब हम हल करने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले परख लेते हैं कि x की पावर a upon x की पावर b की rest power a plus b दी है, मतलब जो पावर हमारे इस चर पे लगी हुई है उसी का सम करके ऊपर लगा दिया गया है। ऐसे ही इस जगह पर देखते हैं x की पावर b बट्टे x की पावर c, और इन दोनों का सम अगर करते हैं तो b plus सी होगा जो इसके पावर लगी हुई है। ऐसे ही इस जगह पे देखते हैं तो x की पावर c upon x की पावर a, rest power देखते हैं तो c plus ए, मामला बिल्कुल ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। आगे देखते हैं, इस वाले कंडीशन में अगर हम देखें तो हमने आपको बच्चों बताया था कि x की पावर a बट्टे x की पावर b है, इसको हम x की पावर a divide x की पावर b के रूप में भी रख सकते हैं। ये हमने पिछली वीडियो में बताया था आपको। अब इस तरह से रख सकते हैं। और हमने आपको ये भी बताया था कि जब इनके बेस समान हों, बेस समान हो तो इनकी पावर आपस में घट जाती हैं, a माइनस बी हो जाएगा। इसी क्रम में इन संख्याओं को हम रखते हैं तो देखिए यही सवाल था, यही संख्या थी, इस तरह से लिखा, इसका रूप निकल के क्या आया, ये आया। तो इसको हम इस जगह पर रखते हैं x की पावर a माइनस बी की रेस्ट पावर कितनी लगी हुई है बच्चों, a plus B into, इसको भी ऐसे ही करते हैं तो x की पावर b माइनस सी की rest power b plus c। इसके बाद आगे करते हैं x की पावर c माइनस ए की रेस्ट पावर c plus ए, इतना हो गया। इसको करने के बाद जब हम आगे इसे हल करेंगे तो x की पावर, अब हम क्या लगाएं थोड़ा इसे समझते हैं। अगर पहले तो एक सिंपल फॉर्मूला ये था कि a की पावर m की पावर n अगर लगा हो तो a की पावर m n कर देते हैं, सिस्टम वही बनते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर x की पावर a माइनस बी की पावर a प्लस बी लगा हुआ है और इन दोनों का गुणा करते हैं तो एक सूत्र हमने आपको पिछले सवाल में बताया था A square minus B square बराबर ए प्लस बी और ए माइनस बी प्राप्त होता है। ये देखते हैं हम इस तरह से। तो अब बच्चों इस जगह पे देखो ये और ये दोनों इसके रूप के दिखाई दे रहे हैं, तो जब इसको हल करके लाएंगे तो इस रूप में आ जाएगा। और इस जगह के अगर बेस x है और यहाँ पर भी x लगा दिया जाए तो ये किस फॉर्म में आ जाएगा, इस फॉर्म में आ जाएगा। तो इसको यहाँ हल करके डायरेक्ट में लिख रहा हूँ कि x की power a square minus b square into x की पावर इस जगह पर करेंगे तो b square minus c square into x की power c square minus a square. अब वही तीन वाली प्रॉपर्टी x की पावर m into x की पावर n into x की पावर p अगर मिले तो x की power m plus n plus p कर देते हैं। इसके अनुसार इसको जब हम रखते हैं x की पावर m का मान कितना है a square minus b square plus n का मान कितना है b square minus c square plus p का मान कितना है c square minus a square. अब ये सिंपल फॉर्म में आ गया है। इसको जब हल करने की कोशिश करते हैं तो ए स्क्वायर यहाँ पर है, ए स्क्वायर यहाँ पर भी है, लेकिन साइन को जब चेंज करते हैं देखते हैं तो इस जगह पे प्लस है और इस जगह पर माइनस है। और जब समान चिन्ह वा-, विपरीत चिन्ह वाली समान संख्याएं अगर दिखाई देती हैं तो वो आपस में कट जाती हैं। ये कट जाएगा, बी से बी कट जाएगा और सी से सी कट जाएगा, तो x की पावर हमें जीरो प्राप्त होगी और x की पावर जीरो है तो इसका मान कितना आएगा, एक आएगा। प्रश्न नंबर बारह, इसको भी जब हम हल करते हैं तो इसमें हम पाते हैं बच्चों, ये तो हम बार बार आपको बता ही चुके हैं कि रूट एक्स अगर है तो उसकी पावर एक्स की पावर वन वन टू भी लिख सकते हैं। तो इसे जब हम हल करेंगे तो देखिए इस पे लगाएंगे ए क्यू बी सी की power one upon two into A B Q C की power one upon two into A B C की power one upon two, C Q है, अपॉन इस जगह पर भी रखते हैं तो ए बी सी की पावर वन अपॉन टू। आगे हल करते हैं इसको तो देखो ए की पावर तीन बट्टे दो, बी की पावर एक बट्टे दो, सी की पावर एक बट्टे दो इंटू ए की power one upon two, B की पावर थ्री अपॉन टू और सी की power one upon two into A की power one upon two, B की power one upon two, C की power one upon sorry three upon two के बट्टे ए की power one upon two, B की power one upon two, C की पावर वन अपॉन टू कर देते हैं। अब देखो ए, ए और ए प्राप्त हो रही है, तो इसको जब हम हल करेंगे तो देखो तीन बट्टे दो प्लस एक बट्टे दो प्लस एक बट्टे दो इंटू बी की पावर तीन सॉरी One upon two plus three upon two plus one upon two into C की power one upon two plus one upon two plus three upon two बटे ए की पावर हो जाएगा वन अपॉन टू, बी की power one upon two, C की पावर वन अपॉन टू बराबर लिखते हैं। अब देखो हर समान है प्रत्येक के और सेम संख्या है, तो तीन एक चार और दो कितना हो गया पाँच। ए की पावर पाँच बट्टे दो, बी की पावर पाँच बट्टे दो और सी की पावर पाँच बट्टे दो बट्टे ए की power one upon two, B की power one upon two, C की पावर वन अपॉन टू। यहाँ हम देख रहे हैं ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसके भी हर समान है, इसके भी हर समान है और इसके भी हर समान है। लौट घुमा फिरा करके वही संख्या रिपीट हो रही है, तो प्रत्येक की पावर कितनी हो जाएगी। अब इसमें से देखो ये बट्टे में है तो ये ऊपर जाएगी, ये भी ऊपर जाएगी, ये भी ऊपर जाएगी, तो क्या होगा ए की पावर पाँच बट्टे दो माइनस एक बट्टे दो, बी की पावर पाँच बट्टे दो माइनस वन अपॉन टू और सी की पावर पाँच बट्टे दो माइनस वन अपॉन टू। आगे हल करते हैं तो देखिए हर समान है, पाँच में से एक जाएगा तो ए की पावर चार बट्टे दो, बी की पावर चार बट्टे दो और सी की पावर चार बट्टे दो बराबर। इससे इसे काट देते हैं, इससे इसको भी काट देते हैं, इससे इसको भी काट देते हैं, तो फाइनल आंसर प्राप्त होगा A square B square C square. ये इस सवाल का आंसर होगा। बच्चों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अन्य प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए।